Hello everyone, all in delicious kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं til mawa के लड्डू। बहुत ही आसान तरीके से ये बनते हैं और खाने में तो लाजवाब होते हैं। एकदम से हम बनाने वाले हैं भुरभुरे til mawa के लड्डू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमको यहाँ पर चाहिए डेढ़ सौ ग्राम white til ले लिए हैं ये। सफ़ेद वाला जो तिल होता है। और ये मैंने यहाँ पे लिया 300 ग्राम sugar powder और 100 ग्राम मैंने यहाँ लिया है mawa. ये देखिए sugar powder ये मैंने घर पे ही पीस लिया था चीनी को और ये 100 ग्राम mawa है। कुछ मैं यहाँ ले रही हूँ इलायची, इनको हमें क्रश कर लेना है और बाद में हम लड्डू के अंदर इनको मिलाएँगे। तो चलिए अभी सबसे पहले हम अपना तिल हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमको एक पैन बिल्कुल लो फ्लेम पर गरम करना है। अब हम इसमें तिल को डाल देंगे और लो फ्लेम पर ही हमको तिल को भूनना है। बहुत हल्का सा भूनना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं हो जाए, नहीं तो तिल के अंदर कड़वाहट आ जाती है, तिल कड़वे लगने लगते हैं खाने में, तो वो थोड़ा सा ध्यान रखें। बहुत हल्के से हमें भूनने, हल्की सी खुशबू आने तक इनको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। और जैसा कि आप जानते हैं सर्दियां हैं तो तिल तो खाना बनता है और खाना भी चाहिए तिल। यह हमारे शरीर को ना गर्माहट देता है, सर्दी से हमें बचाता है और इसमें भरपूर कैल्सियम होता है तो वो भी हमें मिलता रहता है, जो कि हमारी हड्डियों के लिए ज़रूरी है। सर्दी का मौसम गर्म चीज़ों का सेवन करने के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। जैसे कि हमारे घर में बुज़ुर्ग लोग हैं या बच्चे हैं, अगर रोज़ाना एक चम्मच तिल खाएं ना तो जो कैल्सियम की कमी होगी वो भी पूरी होगी और हड्डियां भी मजबूत होंगी। तिल खाने से ना हाथ पैरों का जो दर्द होता है, जॉइंट्स पेन होता है अडल्ट्स में, वो कम हो जाता है और हेल्दी भी रहते हैं। तो ये देखिए तिल हमारे भुन चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में ठंडा करने के लिए रख देते हैं। अच्छी तरह से इनको ठंडा होने देना है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ जाए इतना हमको इन्हें ठंडा करना है। तब तक हम अपना जो mawa है वो भून लेते हैं।
इसके लिए उसी पैन को मैंने साफ़ करके ले लिया है। इसमें मैं एक चम्मच घी डाल लूँगी। आप चाहें तो घी अवॉइड भी कर सकते हैं, ऐसे ही भून लें आप मावा को। पर घी डालने से क्या होता है, लड्डू अच्छे बन जाते हैं हमारे, इसलिए एक चम्मच अगर घी डालना चाहें तो आप ज़रूर डालें। मावा को हल्का सा ही हमें भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। ये जो मावा में गुठलियाँ हैं ना, वो ख़त्म हो जानी चाहिए, बस इतना ही हमें अपने मावा को भूनना है। तिल और मावा के लड्डू बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं, तो हेल्दी खाना भी थोड़ा ज़रूरी होता है। शरीर को हर न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है, तो वो हमें भरपूर देना चाहिए, भरपूर ही मिलना चाहिए हमारे शरीर को। ये मावा हमारा भुन चुका है, इसको भी मैंने एक बोल में निकाल दिया है। इसको भी हमें रूम टेम्परेचर तक ठंडा करना है। अभी हमारे तिल ठंडे हो चुके हैं, अब हम इनको दरदरा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर हमें अपने तिल का नहीं बनाना है, बिल्कुल हल्का सा इसको पीसना है। ये देखिए तिल हमारे पीस चुके हैं, बहुत ही दरदरा सा हमने पाउडर बनाया है इसका। अभी हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हमको सारी सामग्री ना इसी में मिक्स करनी है। अभी इसी बोल में हमको डाल लेना है sugar powder और मावा को भी। ये देखिए मावा हम डाल लेते हैं इसमें। मावा भी बिल्कुल ठंडा हो चुका था। याद रहे कि गर्म चीज़ों का हमें लड्डू बनाने के लिए यूज़ नहीं करना है यहाँ पर। बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर सारा चीज़ें आ जाएं तभी हमको मिक्स करना है। और जो हमने sugar powder लिया था वो भी मिक्स कर लिया है। और इलायची को भी मैंने यहाँ दरदरा कूट लिया था, उसको भी मिक्स कर दिया है। आप चाहें तो इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, उनको भी हल्का सा चॉप कर लें या क्रश कर लें, उससे भी लड्डुओं में टेस्ट अच्छा आता है। इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है, कोई भी लम्स ना रहे इस तरह से। और लड्डू बांधने के लिए अगर आपको लगता है कि लड्डू बंध नहीं रहे ना, तो थोड़े से दूध के छींटे इसमें दे लें।
मैं यहाँ पर थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी। दो तीन चम्मच यहाँ दूध ऐड कर दूँगी, जिससे कि लड्डू अच्छे बन जाएँगे। और जैसा कि सर्दियों के दिन है तो लड्डू ख़राब होने का भी डर नहीं रहता है। दो हफ़्ते तक आराम से ये लड्डू चलेंगे। तो आप दूध ऐड कर सकते हैं और आप चाहें तो इसकी जगह पर एक चम्मच घी और डाल सकते हैं, उससे भी लड्डू अच्छे बन जाएँगे। ये देखिए, तीन चम्मच करीब दूध था, वो मैंने सारा ऐड कर लिया है इसमें और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्सर के लड्डू बनने लग गए तो चलिए अब हम अपने लड्डू बाँध लेते हैं। आप छोटे या बड़े जिस साइज़ में लड्डू बांधना चाहें उस साइज़ में बाँध लें और दोनों हाथों की सहायता से दबाते हुए लड्डू को बांधना है। ये देखिए, इस तरह से हमें सारे लड्डू को तैयार कर लेना है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है तिल की और इलायची की। और सही में लड्डू जो होते हैं ना, मावा और तिल के बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो इस तरह से हमें अपने सारे लड्डू बाँध लेने हैं। ये देखिए, लड्डू हमारे बनके बिल्कुल तैयार हैं, एकदम से स्वादिष्ट लड्डू बनके तैयार हुए हैं। आप इनको घर पे एक बार ज़रूर बनाएँ, ज़रूर खाएँ और मुझको बताएँ ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.